तो आज कामा टोपिक है वोटर, पानी, जल ही जीवन है, एस टूओ, ठीक है, आज इस पर हम थोड़ा सा ध्यान देंगे, क्योंकि हम पढ़ रहे है हाइड्रोजन, ठीक है, हाइड्रोजन के बारे हम पढ़ रहे हैं, और वोटर में हमें पता है, कि हाइड्रोजन ही है, ठीक ह हाइड्रोजन होता है, तो स्पेसिफिक हम इस टॉपिक के उपर बात कर सकते हैं, चलो आज हम वोटर के बारे हम जाने की वोटर की क्या-क्या क्या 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 हो सकती है, उनली पीने की काम नहीं आता, उसमें और क्या-क्या क्या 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 होती है, हम स्पेसिफिक की उस इसके अंदर हमारी human body में हमारी human body में कितना होता है 65% 65% हमारी human body में पानी होता है ठीक है और अगर अगर आप समुंदर में देखें तो समुंदर के अगर नीचे देखते हैं तो आप भी कुछ plants होते है जो वहाँ पे उखते हैं तो वह ओखते हैं तो थोड़ा रोल होते हैं लेकिन था को ऑने उखते हैं ठीक है वो फैक्स से हैं एक्टिली तूज कोई आपकेds नोर्म पता नहीं होता है कि उमंषों में कितना पानी होता है अब इसके बाद आता है कि हमारे और पांडी कहां खाहा हमें मिलता है तो सम दिंग मेंOOO में हमारे 97.something percent पानी तो हमारे oceans में होता है समुंदर के अंदर ही होता है बाकि वैपर में बनता है फी नदियों में जाता है नदियों से glaciers जो है बर्फ बनती है 2% उसमें होता है ड्र पिगलते हैं उसमें से पानी जाता है वापि सम उन्दर में चला जाता है तो एक्चुली इस टाइप से हमें पानी round मिलता रहता है मौस्ट स्थी वैपराबधिशन होता है पानी की जब भाब बनकी उठती है और बाहस्ता है तो वहां पर हमारी glaciers में में kanward हो जाता है फिर उनलदियों में पानी मिलता है थीक है ऐसे नहीं कि गर में फिर में लंबा प्रोशेस होता है पानी आने का कि दूसरा पॉंट होता है इसका हाइब वॉरिंग पॉंट होता है ठीक है अम लब गरम करेंगे तो व्याइब में इंटर व्यूर्बिक सब्सक्रार को जब एक व्यायच है रही पॉइंट होता है jáh फ्यूजन जैसे आइटम्स होते हैं जब उसमें वो रियक्शन्स होती है एक्चुली जो समुंदर की सब्सक्राइब होता है उसके कोर में फ्यूजन होता रहता है हाइड्रोजन चेंज होता है लीथियम में लीथियम चेंज होता है बेरियलियम बेरियल बोरॉन कार में तो चेंज होते रहते हैं उनमें फ्यूजन होता है तो इसके जो है फ्यूजन वह भी हाई होता इसका ठीक है इस टोपिक आ आएगा थोड़ा आगे जा क्या आता है आपके फिजिक्स में फ्यूजन तो इसमें डिटेल में है फ्यूजन क्या होता है ठीक है इतना समझे इसकी हाई हीट और हाई हीट और फ्यूजन भी इसका होता है इसलिए इतनी क्वालिटीज है इसके काने थोड़ा सा डिफरेंट ब होती है ठीक है इस्पैसैक होट ही होती है थर्मल कंड्ड этि होती है सरफिस TENT होता है मतलब इसके आपर लेयर पार यहां पर सरफिस टेंसर। तो सर्फेस ईयुक्रियस आपकाय कोंस्टेट है मतलब इसमें इलेक्टिटिटी भी पास होती है इंटीकर कंड। हर चीज में mix हो सकती है लग लग है जीज को घिला घूलgression कर सकता है तो इसा होता है फिर स्थांटर होता है पास होती है इसमें की किacci व्लरत टीन सी मिल जाती है हैं किसी किसी solvent solvent बनने के लिए इस ग्रेटाबंट बनने के कॉल्टि मिल जाती है ठीक है अब वोड़र क्या है हमारे पास वोड़र क्या है कि इसकी जो आइव का अन्य सब्क्रांट होती है ड्रस होता है जैसे एक लाइमेट चेंज होता है हमारे हुमन बोर्डिका टैंपरिचर होता है तो उस टैंपरिचर को मैंटेन हमें हमें वॉतर रही करता है क्योंकि शमूंधर अपने 75 पर संवंधरी समूंधर अचार उतर फोर्शियन ठीक है और सन की लाइट पढ़ती है वह उसका वैपर बनता है आसमान में जाता है बात दोब में आता है वह परस्ट के आता है हमारे पास तो उसको हमारे temperature को मेंटन रखते चली क्लायमिट को मैंटन रखते है तो हां इसके हाइव रजएके इसको तो हाइब कि मारे पास वार्टर वर्पराइज हो कि समूंधर में जहां कि वापिस हमारे पास आता है पिर वापिस प्रोशेस होता है जिसके हम जिसको फाइदा उठाते है तो इसकी का नहीं क्लाइमेंट नहीं ठीक है और तो यह इसकी कोल मिला कि इसकी फिजिवल प्रोपर्टी कोल मिला कि कह सकते हैं कि हम है जल है तो हम है हम है एक्टिली कह सकते हैं ठीक है अब जो इसका स्ट्रक्चर होता है वह देखते हैं तो हम वोटर की स्ट्रक्चर की बात करें तो हमारे पास होता है एस्टू तो यह 4.5 इनकी जो बॉंड लेंथ होती ही जो लेंथ होती है 95.7 पिको मीटर ठीक है यह इनकी बॉंड लेंथ होती है एक्चली यह हम पहले पढ़ चुके है चली केमिकल बॉंडिंग में हमने एस्टो का एक्जामपल कि इसको समझा था फिर भी चलो ठीक है इसका देखें तो क्तर साउ इतिका यह से पूर आखें से ट्रहें कि यह 3 कह यह यह हमें निकाल लाता है क्याyor कि तो աोन पेर पता होना चीए आपको क्योंगी बहुत पहले आज चुका है लंपिय का किया सवह है और कि यह करता है यह इसको बॉंड को नीची दबाते हैं है निकल आता है वापी सिहान नहीं सकते हैं ताइम लग जाता है ठीक है और इसका हुता है SP3 so तो यह हमारे पास वोटर का तो हम आए स्ट्रक्चर में होता है तो इसका structure हमारे change होता है वो देखते हैं तो हम structure of ice देखते हैं जब ice का structure देखते हैं तो ice में क्या होता है actually वो highly ordered होता है न बहुत balance बहुत stable होता है वो और कुछ इस टैप से होता है कि hexagonal टाइप में आपको shape नजार आएगी ठीक है मलब एक oxygen होता है वो something चार oxygen से connect होता है ठीक है वो something एक ओक्रीजन जो तो सम्थिंग चार ओक्रीजन से connect होता है ठीक है और इनकी जो shape होती है something इस टैप से हमारे पास निकल की आती है आपकी book में दे रख है ठीक है कुछ इस टैप से स्पेस से हमें मिलते हैं यह सुरी यार थोड़ा इस टैप से हमें मिलता है लाइक बैंजीन लेकिंग बैंजीन तो नहीं होता है फॉर्म बस यह बीच में लब इस टैप से अरेंज होता है इनकी बीच में hydrogen bonding भी होती है hydrogen bonding chemical bonding में हमने पढ़ा था फिर वी एक कि पार्चिल चार्ज क retrieve होता है उस पर या पसम्नीक होते है hydrogen पार्चिल चारज यह करेण ऑपस में होते तो हमने पढ़्त से ठीक है च्छिब आ तो इस ट्रैप शेप होते हैं काफी स्टेबल होते हैं और एक स्रेश से जब हमने इसको जब देखा तो एक ऑक्षिजन होता है वो चार से स्टेबल से बात है कि इनकी बीच में इश्पेस होता है यह मलब सिंपल सी बात है और कोई छीज में अगर खाली पन होगा तो वह हल्का हो जाएगा तो इनकी जो डैंसिटी है वोटर की कमेरिजन में वह कम होते हैं ओर एक सिरे से जब इनको देखा गया था इनकी अरेंजमें की आई थी शेप यह थोड़ा सेप में होता है like benzen टाप से रिंग सोती है उन्हीं में खाली होता है लोड्ट बैंजी नहीं नहीं होती है बेंजीन आपकी आएगा क्या होती है ठीक है और देंसीटिन की कम होती है ठीक है कि highly ordered होते हैं तो यह आप structure of ice दोनों अलग अलग है जब ice में करनोड होता तो अलग होता है और वैसे अलग होता है ठीक है अब इसकी जो chemical properties है वो देखते हैं इसकी अब हम कुछ chemical properties देखते हैं ठीक है जो इसकी first chemical property हमारे पास आती हो एमफोटरिक काती है एमफोटरिक कह सकते हैं nature यह हमने equilibrium जब पढ़ रहे थी वहां पर हमने पढ़ा था कि acid बेस जो होता है मतलब जो वोटर होता है बस only एक molecule ऐसा होता है जो acid की तरह भी बिएव करता है और जो base की तरह भी बिएव करता है ठीक है इसका अगर हम एक example देखें तो एक हम डोनों तरнуться s2 s2 दो लेते हैं एक हम ले लेते हैं इसके साथ base और एक तरफ हम इसके साथ लले लेते हैं ठीक है अब ये बेस है अ millionaire को पता तो ये इसके साथ acid के तरह भी पर रहे जोग ठीक है इसके साथ acid की तरह बीहेव करेगा यह मैं पता acid है तो यह के साथ बेश की तरह भी उकर आए बस यह quality water में होती है ठीक है यह सकाथ S3 o plus plus hs minus यह quality actually water में होता है कि आह बड़ी किमाल की quality आरही है कि यह दोनों तरह भीएव करता है अश्यट की तरह भीएव करता है ठीक है इसकी जो second chemical property हमारे पास आती है वह आती हमारे पास redox reaction की ठीक है इसमें क्या खास बात है यह easily oxide भी हो जाता है और easily reduce भी हो जाता है यह दोनों qualities भी पाई जाती है ठीक है मलब एक time पर आपको s2 भाहर निकलता हो मिल जाएगा और एक time पर आपको कि है एस त्व होटर है तो यहां पर हमारे पास रभी 3 इस पर पलस वर चार्ज था सबस्क्सरा पर ज Lights निइ ऑक रीर्डुक्षट निखिए तो यहां हम देखिए तो ऑक्सिजन चैंजन रहता है चलिक प्र माइनस तू होता है यह घंज रहेगा लेकिन यहां देखेंगे तो हाइडोजन का हमारे पास स्ट्रेक्शन हुआ है वैसे हम दूसरा एक्जाम्पल देखें ले लेते हैं ठीक है वोटर ले ले लेते इसाथ में तो हमारे पास कुछ इस टाइबसे ऐारनब ही सह फोर एफ कर यह निठों इसका हमारे पास सी चूचाइस चाह Strength इसका हमारे पास पारे निकल जाएग वार किया है थाँ एसका हम अध्या था लेते हैं होटरी नेके तनके होius Too ने फैल प्रो प्रोपर्ट्टि फैलों में थाएलोडिस्ट्ट्य ऐला ह seninे अपक से यहां पर सिलिकन था इस नेadaşि हमारे अलग से कंपॉंट्ट बना लिया तो इ comb टिक यह मलब हाईडोलेसिट क्या सकते हैं कि मिक्सपड हो जाना या एक वोटर मिक्सपड हो चुलू ठीक है न वोटर का मिक्स हो गया उसकी अंदर हम नहीं माले एक पावर इसकी ठीक है एजले लेक्ट्रिक कंड़क्ट हो जाती है इसके अंदर कंड़क्ट मलब एलेक्ट्रिक करता है आगर देखें तो इस ट्राइब में हमारे पास होता है तो यह इसली कंड़क्ट कर आपके अलग टोपिक आगा फिजिक्स में ठीक है तो आफिलाल यह है कि नोर्मल जान लो कि इसकी जो हाई डायाट्रिक कंस्टेंट होता है यह बहुत श्ट्रॉंग हो जाती है ठीक है और दोनों चीज़ों में काम करता है यह नहीं हमने कोवलेंट लिया है यह आइनिक आइन तो इसमीं हमारे पाँ च्छूर्थ प्रपर्टी अन फार्मीशन हाईडरेट कर देना है या अकर हम बॉटेंटार के और प्यास लग रही हो थीक है तो हम क्तायादे हैं लेकिन ने数 है हाइड़ेट हो जातेए है तो थीक हैं तो हाय जो वॉटर होता है यह सब इस थरीप के की वाज चेप है लिएक्ष़न खॉर्मिशन बनाता है अलग सब्सक्राइबuite कॉपल्टिकी इस कॉइब इस टरए से एम आहे खॉज़़े शार। थैक है एक करडिनेशन पार्ट होता है यहाँ पॉजिटिव तोनों मिलके कोडिनेशन कंपाउंड एक और कॉंप्लेक्स कंपाउंड बनाते हैं बड़ा और कंपाउंड कह सकते हैं आप उसे तो इस टाइप की हमारे वोटर हमारे बना सकता है दूसर टॉसर टाइप राता है इंट्रिस्टिशियन त एक रबीज के इधर सेल तो बीच में इनके वोटर गुश जाएगा तो यह तरफ की यहां पर आश स्टू तो यह उस्ट्रफ की कमपाउंड बनाता है थैडर हमारे पास तो लिए हैड्रॉजन बोंडिंग जो होता है है तो हमारे पास होता है इस पर ल से हमारे बात है है इस शेयन की तरह होता है यह एक चैन की तरह भी compound बनाता है एक्चुली तो डिफरेंट सिंपल सी बात है तो हमारे पास वोटर जो होता है वह हर फॉर्म में होता है जब प्रैटिकल भी देखते हैं तो हम वोटर काफी यूज करते हैं ठीक है तो सिंपल सी बात है वोटर तो किसी भी रूमें ढ़ल जाता ह है तो अलग अलग टैप से फॉर्मिशन बना सकता है इसकी फॉर्थ क्वाल्टी होती है जो इसकी फॉर्ड केमिकल को प्रोपर्टी होती है कुल मिला के जो हमने अभी पैड़ी है इसके अंदर आइधिंग सिंपल है ईजी है समझ में आगया होगा वोटर के बारे में कि वो वोटर को लिक्विट से तो हमने इसमें वह समझ लिया है